राहू चोथे घर में जी हां चोथे घर के राहू हमारी personality को एक दम से different सा आयाम ले देते हैं बाकियों से अलग show कर देते हैं और कई बार ये life में कई तरह के challenges लेकर आते हैं मन को कई बार बहुत पीडित करते हैं किस तरह से ये करते हैं और इनके इलाज क्या हैं, उपाई क्या हैं इन सभी की चर्चा हम आज के वीडियो में करने वाले हैं नमस्कार, योगेश शर्मा है मेरा नाम यानि हमारे पास जीवन में जो जो साधन है क्या आप उनका सुक भोग पाएंगे ये सब हम चौतेगर से या चंदर्मा की पोजिशन से दिखते हैं और अगर यहाँ पे राहू हो तो इन सभी चीज़ों के जो रिजल्ट हैं ना लाइट में ये काफी ज़्यादा डिफरेंट दिखने को दिखते हैं अगर यहाँ पे चंदर्मा सही होगी तो फिर तो ये जो इनसान है ना बड़ी सोच वाला इनसान है इसका अपनी वानी पे अपने शब्दों पे खूब अच्छे वाला कंट्रोल होता तब ये जिस तरह से जगत को खुद को पेश करना चाहता है ना बिल्कुल उसी तरह से दिखाएगा यानि इसका जो दिखावा भी होगा ना वो भी बिल्कुल रेल जैसा दिखाएगा अगर ये राहू यहाँ पे अच्छे होँ तो इन लोगों को कई बार देखा गया बड़ी गाड़ियों का बहुत शौक होता है अच्छे अच्छे गैजट्स का बहुत शौक होता है और यहाँ पे राहू अच्छे होने से ये इनसान विजनरी बन जाना है यानि आने वाले समय की आहट को पहले से पहचानके अपने जीवन में वो जो रिक्वाइड बदलाव होते हैं वो बड़े आराम से ले आपा है शर्त यही है कि यहाँ पे चंदर्मा जो है जब परतिचाग में बहुत अच्छे होने जाए राहू चौते में और फर्स्ट हाउस में चंदर्मा हो जाएंगे तो अब यह माना जाता है कि अब इस इंसान को जीवन में पैसे कमाने की बे इंतहा मौके मिलेंगे और यह उन मौकों को कैश भी कराएंगे और कूप सारा पैसा भी कमाएंगे लेकिन अगर चंदर्मा वीक हो जाएं तो फिर अभी यह जो राहू है ना अब घराबियां देनी शुरू करते हैं सबसे पहले हिट लगती है थौट प्रोसेस पर अब यह लोग बहुत वहमी से हो जाते हैं कई बार बहुत negative minded हो जाते हैं हर बात का गलत मतलब निकालना और गलत मतलब निकालके लड़ाई चालू कर देना फिर इनके यह निशानिया देनी शुरू हो जाते हैं कई पर देखा गया है कि यह एक काम में मने लिए लगता है इनका काम पे काम बदलते चले जाते हैं इनके professions change होते चले जाते हैं और कोई भी profession इनको suit नहीं करता है यहां पे रहू खराब हो तो इंसान daydreamer बन जाता है यानि दिन में ही सपने देखते रहना या उन सपनों को पूरा करने के लिए साधन कोई होते नहीं है बस बड़े बड़े target बनाते रहना बस target ही बनाते हैं उसको implement करने के लिए इनके पास कुछ भी नहीं होता है और यहां से एक और बात निकल के आती है कि चौते घर के रहू वाले अगर अपना कोई owner develop कर ले तो फिर believe करें फिर इनकी life में एक dump से suddenly बहुत अच्छे changes आने शुरू हो जाती है लेकिन खराब रहू कि यह निशानी है कि इनसान depression में stress में रहना शुरू हो जाता है और specially क्योंकि चंदर्मा मा का कारक है देखा गया कि इनके mother को इनकी मा को भी काफी stress, anxiety, depression इस तरह की समस्य है जो है वो हो जाती है अब चौथे घर में रहू है न तो अगर चलते चलते वर्षफल में भी रहू चौथे घर में आ जाए उस साल में इन लोगों को toilet तुड़वाना बहुत बुरी तरह से ना ही ये चछत को change करवाए और ना ही toilet change करवाए ऐसा करने से इनकी लाइप में बहुत ज्यादा बुरे घटना करम होने शुरू होता थे हैं और वो घटना करम किस तरह के होते हैं बर्थ चाट में जहां पे भी शनी होगा ना उस घर से संबंदित दिक्कते इनको आनी शुरू हो जाएगे जैसे के अब चौथे घर में राहू बर्षवल में की चलते चलते आ गया है और इन्होंने टौइलेट चेंज करवा दिया और शनी है उस समय छटे घर में अब छटा घर है दुश्मनों का छटा घर है बीमारीं का छटे घर से संबंदित क्या दिक्कते इनको आएगी अब या तो एक दम से सड़न कोई बीमारी आ जाएगी या दुश्मन इस तरह से अक्टिव हो जाएंगे कि इनका जीना मुखाब हो तो इस केस में इनको उस पूरे साल में इन चीज़ों से बचना जाएगी छट को चेंज करवाना ही पड़ जाएगी तो पुरानी छट का कुछ ना कुछ सरिया, सीमेंट, इंट नई छट में एड जुरूर करवा उससे भी इसके जो कुछ दोश है न ये धके जाती है चौथे गर में राहू वालों को सीडियों के नीचे कोई स्टोर, किचन बनाना पूरी तरह से मना होता है इससे भी इनके रिजल्स हो है, खराब होते है देखिए, फोर्थ हाूस नौर्थीस्ट कॉर्णर है घर का और यहाँ पर अगर राहू हो, तो नौर्थीस्ट में नौर्मली इनके कबार मिलता है नौर्थीस्ट में राहू की जैसे टॉइलेट बगारा ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है और अगर यह मिल जाएं, तो यह राहू जो हैं, एक दम से पोईजनस हो जाते हैं नौर्थीस्ट में इनको इन तरह की जीज़ों से गचना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए नौर्थीस्ट को साफ सुत्रा रखें, नौर्थीस्ट को एकदम से खुला डुला रखें ये लोग अगर अपने बर्थ प्लेस से दूर जाके करियर सेडू करें, विदेश में चले जाएं, इवन शहर ही छोड़नी तो इनका जो करियर दर्मा एकदम से बढ़िया बन्मा शुरू हो जाता है और इनके जीवन में खुशाली आने शुरू हो जाती है अगर ये जनमस्तान पे जमे रहें, तो फिर इनका जीवन जो है ज़्यादा तर स्ट्रगल में ही दिप आए देखिए चंदर्मा जो है पढ़ाई के भी कारक हैं, चंदर्मा पैसे के कारक हैं, यहाँ पे खराब रहू क्या करते हैं, इनसान को एक तो 24 साल के उम्र तर पैसे की तंगी नेती है इसके अलावा कई पर देखा गया है, कि या तो इनकी पढ़ाई पूरी नहीं होती है, बहुत डिस्टर्मेंस के साथ, बहुत ही विग्न के साथ इनकी पढ़ाई पूरी होती है अब अगर पैसे की दिक्कत आ रही है, और राहू चौथे घर में हैं, तो इनको 400 ग्राम सूखा धनिया जो है, उसको जल परवा करना चाहिए सूखा धनिया क्यों? क्योंकि चौथे घर में ब्रहस्पती उचके होते हैं, सूखा धनिया ब्रहस्पती की चीज़ है 400 ग्राम सूखा धनिया लेकि अगर उसको जल परवा किया जाएं, तो इस राहू का पॉईज़न जो है, बहुत रतक शांत होता है, और पैसे की जितनी भी समस्या है, वो सही होती ही दिखे लिए अब अगर डिप्रेशन, मन की बेचैनी, इवन हाट की कोई ट्रबल, इस तरह की दिक्कतें चौथे निर के राहू की वज़ा से आ जाएं, तो उपाई क्या दिया गया है, अब जौन लेके कितनी क्वाटिटी में उसको दूद में भिगो के, इसको चलते बाने में प्रवा अगर आपको चौथेकर के राहू से संबंदित कोई भी दिक्कत आ रही है और इससे मैच कर रहे हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जुरूर बताएगा, क्योंकि अभी ये जो उपाई हैं और इन चीज़ों में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करने हैं, और अग मेरा इंस्ट्राग्राम चैनल योगेश शर्मा एस्ट्रालोजी इसको जुरूर फोलो करिए क्योंकि इस पे निरंतर आपको लगातार एस्ट्रालोजी और वास्तू के लेटेस्ट अपडेट्स तो चौथे गर के राहू का विमरेंट यहीं तब पांच्वे गर में राहू